मैं अपना पहला घर खरीदने वाला हूं और मुझे पता है अगर मैंने कोई पुरानी कैपिटल एसेट बेची और वहां पे कैपिटल गेन आ जाते हैं तो ये घर खरीदने के नाम पे एग्जेम्प्ट करे जाएंगे सेक्शन नंबर 54 के अंदर या 54F के अंदर in the Income Tax Act. पर मेरे नाम पे कोई और कैपिटल एसेट है ही नहीं, तो क्या बेचूं? क्या यहाँ पे टैक्सेस बचाने का कोई तरीका है? हाँ Kushal, है। तरीका क्या है सुनिए। आपके नाम पे कोई भी कैपिटल एसेट नहीं होगी माना, आपके पेरेंट्स के नाम पे तो है ना, उनको बोलिए वो आइडेंटिफाई करिए और वो एसेट जो भी निकल के आती है वो बेचिए। अब यहाँ पे आपको करना क्या होगा, तरीका मैं आपको बताता हूँ। आपके फादर मान के चलिए आपको बताते हैं उन्होंने कभी ना कभी 10 लाख रुपए का सोना खरीदा था और आज के टाइम पे वैल्यू कितने की निकल के आ रही है, 1 करोड़ की निकल के आ रही है। तो गेन कितने का है, 90 लाख का। इंडेक्सेशन को भी अगर कंसिडर करा जाए तो भी गेन आपका मान के चलिए 50 लाख का निकल के आ रहा है। तो क्या ये अमाउंट के ऊपर मोटे मोटे तौर पे 10-12 लाख रुपए उनको पे करने पड़ेंगे? हाँ, ये पूरे के पूरे अमाउंट को बचाइए। क्या करके बचाना है? ये गोल्ड जो भी निकल के आ रहा है फादर को बोलिए आपके नाम पे करा जाए, गिफ्ट करा जाए आपको। गिफ्ट करने के टाइम पे Taxation होगी क्या? नहीं, 56 टू 10 आपका एप्लीकेबल नहीं होने वाला। क्यों? क्योंकि रिलेटिव ने आपको ये दिया है। अब कल को जाके जब भी ये वाले सोने को आप बेचेंगे तो क्या होने वाला है? ये बेचने के टाइम पे कैपिटल गेन जो भी निकल के आ रहे थे 50 लाख के, जो कि फादर के हाथ में आ रहे थे, अभी आपके हाथ में आने वाले हैं। और ये पूरे के पूरे एग्जेम्प्ट आप कहाँ पे करवाएंगे? 54F के अंदर करवाने वाले हैं, क्योंकि आप क्या कर रहे हैं, अपना पहला घर खरीद रहे हैं। तो आपके नाम पे एसेट ना होने के बावजूद क्या आपने फैमिली का कोई ना कोई कैपिटल गेन जो कि कल को टैक्सेस अट्रैक्ट कर जाता वो एग्जेम्प्ट करवा लिया? हाँ, मुबारक हो। <laughs>